सब्सक्राइब करने जा रहे हैं और अगर आपने यहां पर दाउं अगर चुक गए तो आप हो सकता है पस्ताना पड़ जाएगा क्योंकि इस सेक्टर में बहुत ही तेजी के साथ यहां पर ब्रेकाउट बनता हुआ दिख रहा है या खिर चुल ये ब्रेकाउट की बात नहीं करेंगे हम टेक्निकल पैरामेटर के बात नहीं करेंगे आज हम बात करेंगे कंपनी के फंडामेंटल के बात के उपर और पिछले कुछ महीनों से या कुछले कह सकते हैं कि पिछले कुछ सा साल की बात कर सकते हैं तो साल की बात करेंगे तो यहां पर इस कंपनी में बहुत ही जबर्ज़त जो रिजाट बिटाई हुई थी और हो सकता है कुछ लोग इस स्टॉप का प्राइस देख करके अंदाजर लगा सकते होंगे ठीक है तो वहां सारी बातों पर चर्चा करेंगे और मेरा नाम है सिख शहीर आप देखरें है चलिए सुरू करते हैं दोस्तों अगर आपको भी अकाउंट ओपन करा ना मतलब जो है दौड चुके है जैसे कि नंबर एक सेक्टर के हम बात करें तो नंबर एक सेक्टर सबसे ज़्यादा जो दौड लगाई है वो बैंकिंग सेक्टर और वो सेक्टर 2018 से गिर रहा है जी हां मैं बात कर रहा हूं आटो सेक्टर के बारे में तो अभी अगर देखी आप अगर एक अच्छे इंवेस्टर हैं तो अगर आपको लूपीन वो गया ग्लैन उगया तो यहां एक अगर से में लिएक सबस्क्राइब करेंगी इवन नहीं नहीं है को आपको सब्सक्राइब गर देखुनाएं तो पकड़ते हैं और वह इस टॉक्स में भी जान आ जाती है जो काफी जादा अंडर इस्टीमेट लेकिन यहां पर हम अगर देखेंगे सब्सक्राइब करें और लिग्जच कंपनी है तो सब्सक्राइब क्स्रीया इसको हम जोड़ा सा वीकली चाल्ड के उपर हम आपको यहां पर दिखाएंगे तो फोड़ी सी क्लियर नजर आ जाती यह बात हो रही है गिरावट छेली है और इस इस टॉक यहां पर पर के यह और के टिक गया और उसके पाद फिर यहां पर एक लंबी गिरावट आई और यह गिरावट देखिए यह सटाथ कर वरी 2020 को इसमें यह स्टाथ ने कम से कम जो है मैं बता रहा हूं 95 रुपी का लोग बनाया तुछ लेक पे चला गया था यह इस टोप यहां पर यहां पर कंपनी में काफी अच्छा रिवाइवल आया है और यह कंपनी को काफी अच्छी जादा जो है कह सकते हैं पकड़ है आटो सेक्टर में और यह यह कंपनी के सपलायर पहला ही बगभए चला है litur करंट यह चला सब्सक्रांबर चला ता 14 December को यह 95 रूपीस to five पैसे पर यह लेते हैं चलिए अभी हम देखते है प्राइज का चलिए भी हम सोड़ा सा सेरिंग चलिए शेरहोलडिंग पैटरन हम चेक कर लेते हैं और पैटरन में आपको चेकर करकर दिखाएंगे जिए कि इसका प्रमोटर है मैं आपको यह बात करके दिखाऊंगा इसका जो promoter है Hinduja Group है ठीक है तो Hinduja Group ने इसमें promoter की holding ले रखी है और इसमें promoter के पास देखिए सबसे अच्छी बात है कि 51% से जादा share holding है और यहां पे mutual fund companies के पास 10% की share holding है और यहां पे FII के पास बहुत जादा holding है यानि 14-15% की holding बहुत जादा मानी जाती है बहुत अच्छी मान जाती है और mutual fund company के पास 6% की holding है mutual fund companies 6% holding रखती है और public के पास जानते है 16% holding है यानि जहां पे हम और आप जो है ट्रेडिंग करते हैं और जहां से अगर promoters ने अपनी हिस्सेदारी में कोई भी changes नहीं किये हैं continuously 4 या 5 सालों के उपर और company एक promoter की हिस्सेदारी continue बराबर बराबर 51% बढ़ी हुई है ना company ने अपनी promoters और यह बड़ा यह company की strength को दिखाता है यानि कि company के management की strength को करता है company के management का जो strength होता और प्लेज मात 10% है और यहां पर देखे प्लेज थोड़ा सा बड़ा है लेकिन यह प्लेज इतना सा adjustable होता है मै है यह ने 17% की holding ने रखी public ने 16% और अधरस ने 0% है तो फ्कुल मिला करके यह कह सकते हैं company का के fundamental काफी अच्छा मद्बूत है और मैं बात कर रहा हूं असोग लेलेंड के बारे में ठीक है जैसा कि आपको पता है कि अच्छी growth potential दिख रही है आने वाले time में तो चलिए company के के बारे में बात करें company को जैसे कि मैंने आपको बताया कि company है और कंपनी का शेर कंपनी है और इसका प्राइज अभी सौट टर्म के लिए 120 रुपए बता के रखा है और यहां पर जो इसका करण्ट प्राइज है जो 97 रुपीज के आसपा चला है ठीक है company का से वोल्डिंग प्राइज के लगता है तो फिनांसल कंपनी के काफी अच्छे तो पिछले क्वाटर में जो है यहां पर कंपनी ने दो रिपो इतने की की थी तो कंपनी का जो शेल था यह 3852 रुपए था यह और इसने जो 160 परशंट की जंप की थी लास्वाटर जो लास्वाटर यह सितंब सब्सक्राइब कंपनी का मेनेजमेंट काफी अच्छा है कंपनी के प्रमोटर्स है और उनके पास 51.5 परसंट बनी हुए लगाता है और उनके ने कभी भी चेंज नहीं किया इसमें तो यह मान के चलिए कि कंपनी लगातार जो है प्रॉफिट नहीं बना रही है वो अलग ब नहीं ह对 है यहां पाकी है और आप यहां पे अगराना चाहते है तो अभी वि मैं बोलता हूँ कि थोड़ा जब जाता है तो इसका आप यहां पर पोजिशन बना सकते हैं तो कंपनी के टार्गेट की बात कर लेता हूं तो यहां पर 110 रुपए और दूसरा टार्गेट मुझे 120 रुपए नजर आता है ठीक है और स्टॉप लॉस की बात करते हैं तो स्टॉप लॉस जो है मुझे इसका आपका 80 रुपीज के आसपास नजर आता यह 70 थोड़ा अगर आप डीप डीप स्टॉप लेते हैं तो आपको जो है 70 रुपीज रखना पड़ेगा ठीक है और यह बाकी जो है यह यह मैं क्कंपनी के बारे पढ़े में पड़िए कंपनी के बारे仔 करी उसके बाद को जब कर रही है और उस साबसे कंपनी की मेंcommerce और दूसरा उसका कंपनी का बिजनस मॉडल है तो अभी कंपनी में जो कारोबार हो रहा है वह ठीकी टाक चला है लेकिन अभी जो यहां से अभी हो सकता है कि अभी आर्ट उसक्टर करेगा तो इसका टार्गेट 110 रुपए से लिकर के 120 रुपए तक हो सकता है लेकिन उसके बा इन्वेश्मेंट तो चलिए दोस्तों अगर यह वीडियो अच्छा लगए तो लाइक कर दीजाएगा भाई का चनल सब्क्राइब कर दीजाएगा और मार्केट को समझेए मार्केट को समझता है पैसा तो बनता है ठीक है धन्यवाद